Graphic Card, हर gamer जानता होगा और वो हर बंदा जो PC या लैप्तॉप में गेम खेलता है कभी ना कभी Graphic Card का नाम तो सुना ही होगा तो क्या आप जानते हैं कि यह जो Graphic Card होता है इसका Types भी होते हैं Like Dedicated Graphic Card या Integrated Graphic Card यह सब क्या बला है, क्या Best Graphic Card रहेगा आपके लिए games खेलते हो तो अगर आप सब को gaming के लिए graphic card select करने में बहुत सारी होती है दिक्कत तो ये वीडियो ना एकदम आपके लिए ही बनी है और आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप सब अगर PC बिल्ड करने जाते हो तो like graphic card अपने नाम सुनाओगा क्या types होते हैं कौन सा graphic card best होता है आप सब के लिए सब कुछ बताना हो लिए in-depth वीडियो होने वाली है मैं काफी ज़्यादा इसी energy में हूँ प्लीज अगर नया बनना है तो दबा के ग्रे कर दिना मैं ऐसे useful और टेक वीडियो लाते रहता हूँ मैं काफी ज़्यादा energy में हूँ और अब नजदा बात करते हूँ इसी power energy के साथ वीडियो को करते हैं साथ सबसे पहले यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ू सबसे पहले मैं basic information से start कर चाहूँगा तो like graphic card actually में क्या होता है तो अगर मैं खाली graphic card की बात करो तो यह एक hardware component होता है जो कि आप सब के एक motherboard में यह install होता है जाके तो अगर आप सब मेरे से पूछना चाहोगे कि इसको लगाने से actually क्या होता है तो देखो इसको लगाने के बाद आपके system की जो display है वो convert हो जाती है high definition में और अगर मैं असान बासे में कहूँ तो यह मदद करता है आपके system को बहुर जादा powerful बनाने की और capacity देने की के वो काफी hard work और powerful चीजे कर सके like example के थुरू समझाना चाहूँगा देखो अगर आप सब एक graphic card लगाते हो तो आप सब graphic card की मदद से triple title वाली games जो बड़ी बड़ी games होती है उसको खेल सकते हो और graphic works अगर आप सब थोड़ा बहुत भी करते हो तो उसके लिए आप सब को एक graphic card की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है और देखो अगर आप सब कुछ भी कर रहे हो एक graphic intensive work कर रहे हो तो आप सब को graphic card लेना बहुत ज़्यादा necessary हो जाता है अब देखो सबसे पहले मैं य तो यार difference बहुत आसान simple साय देखो dedicated graphic आप नाम से समझ रहे हो dedicated मतलब यहाँ पे एक external पूरा card मिलता है यहाँ पे आप सब को external आप सब इसको insert कर पाओगे अपने motherboard में एक slot होती है के अंदर यह graphic card जो होता है वो insert होता है तो यह वाले जो cards होते हैं यह basically dedicated graphic card होते हैं जो की ब type की होती है जो की मेली आप सबने अपने laptops में देखे होंगे side में लिका होता है Intel UHD ऐसे type के जो graphic card होते हैं यह basically display graphic cards इसको normally हम बोलते हैं और यह already आप सब के motherboard में install होके आता ही है और generally आप सब को यह वाले जो integrated है ना यह आप सब को अपने laptop में देखने को मिलते हैं एक difference और है तो वह बहुत ज्यादा powerful होता है उसको खुद की एक supply चाहिए होती है ताकि graphic processing unit होती है यह सारी चीजों को use करने के लिए उसके power supply बहुत ज्यादा necessary है इंटेग्रेटर में ऐसा कोई need नहीं होती है कि अलग से इसके लिए power supply चाहिए ही उसमें आप सब को डिबो एक basic display graphic card होत ज्यादा heavy और powerful होता है क्योंकि यार देखो आप सब का काम ना एक dedicated चीज के लिए अगर आप सब वह चीज खरीद रहे हो तो of course सी बात है वह काम dedicated मतलब खाली उसके लिए ही यह use होगा तो graphic card dedicated ले रहे हो तो आप सब का है वह काफी ज्यादा powerful बन जाएगा देखो market में आप सब confused हो रहे होंगे कि dedicated graphic card कैसे होते हैं देखो यह series में na RTX, GTX, 1650, 1050 Ti ऐसे numbers में लिखे होते हैं और यह basically dedicated होते हैं और वहीं integrated graphics की बात करते हैं तो यह mainly आप सब को देखा होगा आपके laptop में छोटा सा Intel UHD लिखा होता है या AMD Radeon लिखा होगा या Vega graphics लिखा हो Hope आप सब इन दोनों की बीच में difference समझ गयोंगे अब एक सवाल यह आता है कि dedicated अगर ले रहो तो क्या uses होंगे dedicated के और integrated के क्या uses होंगे तो simply बताओं देखो dedicated अगर आप सब graphic card ले रहो तो आप सब gaming, live streaming, video encoding करनी है या blending जैसे software यूज करनी है या video editing की rendering को तेज करना है तो graphic card लेना चाहिए मतलब इसका conclusion यह निकलते है कि अगर आप सब को थोड़ा professional intensive work है graphic intensive work है अगर आप सब का system उतना load नहीं उठा पार है तो आप सब को ए graphic card लगाने की बहुत ज़्यादर जरूरत है in the other end अगर मैं बहुत कुरू integrated की तो देखो integrated में आगर आप सब integrated graphic card वाले system अ आप सब को जो integrated graphic card जो होते हैं वो काफी जता help करेंगे इन सब चीजों में तो मेंली आप सब को difference समझ में आ गया होगा इन दोनों की और देखो कोई भी question रह गया है तो आप मारे comment section में लिखके बोल सकते हैं मैं वहाँ पर आप सब को definitely reply दे दुगा और कोई दिकत नी होगी भाई hopefully थोड़ी बहुत informative वीडियो थी और मजा आया होगा आप सब को देख किया देखो और मैं चाहता हूँ कि आप सब ये छोड़ी छोड़ी नौलेज जो होती है या आप सब को पता रहनी चाहिए अगर आप सब के घर के system है या कुछ भी है बागी hopefully वीडियो देख की